Welcome to target Sarkari Naukri. मैं हूं शाद अली। साल 2020 में राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जितने भी पुरस्कारों का वितरण किया गया है, इस वीडियो में सभी को डिस्कस करेंगे, जो कि आपके समीक्षा अधिकारी एग्जाम, यूपीपीसीएस और SuperTET एग्जाम के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है। वीडियो को लाइक कर दीजिए। आइए शुरुआत करते हैं। पहला सवाल देखिए आज का। 2020 में किसे गांधी पीस फाउंडेशन नेपाल द्वारा गांधी नोबेल शांति पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? अगर गांधी नोबेल शांति पुरस्कार 2020 की बात करें तो इसको गांधी जी के 150वीं, गांधी जी के जन्म की 150वीं वर्षगांठ पर जो है गांधी पीस फाउंडेशन नेपाल के द्वारा इसको दिया जा रहा है। और ये दिया गया है किसको? डॉक्टर कन्हैया त्रिपाठी को। तो गांधी नोबेल शांति पुरस्कार 2020 डॉक्टर कन्हैया त्रिपाठी को दिया गया है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखें। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, जून 2020 में किसे जर्मन बुक ट्रेड के शांति पुरस्कार, जन्म जर्मन बुक ट्रेड शांति पुरस्कार किसको दिया गया है साल 2020 का? तो ये है अमर्त्य सेन। अमर्त्य सेन है ये। तो जून 2020 में नोबेल पुरस्कार विजेता हैं, ऑलरेडी अर्थशास्त्री रहे हैं अमर्त्य सेन। इनको जो है जर्मन बुक ट्रेड शांति पुरस्कार 2020 के लिए चुना गया है और ये पुरस्कार साल 1950 से प्रतिवर्ष दिया जाता है, ये भी आप याद रखेंगे। अगला सवाल देखें। सवाल नंबर आज का तीसरा है, 2020 में किस भारतीय संगीतकार को medal of the order of Australia पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो ये है कौन? शोभा शेखर। ऑप्शन ए, जून 2020 में भारतीय संगीतकार शोभा शेखर हैं, इनको medal of the order of Australia पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, सवाल नंबर चौथा है। सारे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली यहाँ से आपको क्वेश्चन जरूर मिलेंगे एग्जाम में। जून 2020 को किस वर्ष दूर, सॉरी 11 जून 2020 को किसे वर्ष 2020 के प्रतिष्ठित विश्व खाद्य पुरस्कार यानी वर्ल्ड फूड प्राइज प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? तो किसको विश्व खाद्य पुरस्कार यानी वर्ल्ड फूड प्राइज देने की बात की गई है? 11 जून को अनाउंसमेंट हुआ है इस पुरस्कार का। इसको जो है विश्व खाद्य पुरस्कार फाउंडेशन के द्वारा भारतीय मूल के अमेरिकी मृदा वैज्ञानिक हैं ये डॉक्टर रतन लाल हैं। इनको साल 2020 का विश्व खाद्य पुरस्कार वर्ल्ड फूड प्राइज देने की घोषणा की गई है। ऑप्शन बी। इनके नाम आप ज़रूर याद रखेंगे, किस व्यक्ति को कौन सा पुरस्कार दिया गया है साल 2020 में। पांचवा सवाल देखिए, जून 2020 में किसे E Y world entrepreneur of the year 2020 का खिताब के लिए चुना गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये जितने भी अवार्ड्स के आज हम डिस्कस कर रहे हैं यहाँ पर। तो जून 2020 में बायोकॉन लिमिटेड की जो कार्यकारी अध्यक्ष हैं किरण मजूमदार शॉ, किरण मजूमदार शॉ को जो है E Y world entrepreneur of the year 2020 के लिए चुना गया है। Option C.
क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, जून 2020 में किस भारतीय को नासा विशिष्ट नासा विशिष्ट सेवा यानी नासा डिस्टिंग्विश्ड सर्विस मेडल इससे सम्मानित किया गया है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये और इसका आंसर होगा ऑप्शन ए रंजीत कुमार। तो साल 2020 में भारतीय एरोस्पेस उद्यमी हैं ये रंजीत कुमार, इनको नासा विशिष्ट सेवा पदक जिसे हम नासा डिस्टिंग्विश्ड सर्विस मेडल कहते हैं, इससे सम्मानित किया गया है। और इससे पहले ये सम्मान, तो ये सम्मान पाने वाले ये सेकंड दूसरे भारतीय हैं। इससे पहले इससे पहले ये सम्मान एक व्यक्ति को और दिया गया है, उनका नाम भी आपको याद रखना है। तो ये है आर के चेट्टी पांडीपति। आर के चेट्टी पांडीपति को साल 2020 में नासा विशिष्ट सेवा पुरस्कार, नासा विशिष्ट सेवा पदक पहले मिल चुका है इनसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नेक्स्ट देखेंगे, जून 2020 को किस भारतीय को रिचर्ड किस भारतीय को रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार प्रदान की जाने की घोषणा की गई है? ये अवार्ड्स भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। रिचर्ड रिचर्ड डॉकिंस अवार्ड क्यों इंपॉर्टेंट है ये? क्योंकि ये पहली बार किसी भारतीय को मिला। तो सात जून को, सात जून 2020 को जो है भारत के जो गीतकार हैं जावेद अख्तर, इनको रिचर्ड डॉकिंस पुरस्कार 2020 दिए जाने की घोषणा की गई है और ये पुरस्कार पाने वाले ये पहले भारतीय हुए। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है इसका, ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर आठ, 2020 में किस भारतीय लेखिका, किस भारतीय लेखिका को एशिया एशिया क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए इसका आंसर हो जाएगा कृतिका पांडे, ऑप्शन सी। जून 2020 में जो भारतीय लेखिका हैं कृतिका पांडे, इनको एशिया क्षेत्र के लिए राष्ट्रमंडल लघु कथा पुरस्कार 2020 देने की बात की गई है और घोषणा की गई है एक्चुअली। तो ये पुरस्कार उनकी कहानी है इनकी एक, जिसे हम, जिसका टाइटल है the great Indian tea and snakes, the great Indian tea and snake. इसका आंसर हो जाएगा option C Kritika Pandey. Next question देखें, मई 2020 में किस भारतीय महिला को सैन्य अधिकारियों को, क्वेश्चन नंबर नाइन है, मई 2020 में किस भारतीय महिला सैन्य अधिकारी को वर्ष 2019 के लिए UN military gender advocate of the year का अवार्ड प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? तो इसमें ऑप्शन ए है मेजर सुमन गवानी। मेजर सुमन गवानी को भारतीय सैन्य अधिकारी मेजर इनको 2019 के लिए UN military gender advocate of the year award प्रदान की जाने की बात की गई और ये पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय शांति दूत हैं ये। ठीक है, ये पुरस्कार पाने वाली पहली भारतीय शांति दूत होंगी ये। नेक्स्ट सवाल देखें, सवाल नंबर दस है आज का, मई 2020 में, मई 2020 में किसे वर्ष 2019 के Alexander Alexander Dalrymple award, Alexander Dalrymple award से किसको सम्मानित किया गया है? तो ये हैं vice admiral Vinay Badhwar. Vice admiral Vinay Badhwar को सम्मानित किया गया है अलेक्जेंडर डेलरिम्पल अवार्ड से। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है आज का, मई 2020 में किस भारतीय पत्रकार को मीडिया में मानव अधिकार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए उत्कृष्ट प्रतिबद्धता सॉरी उत्कृष्ट प्रतिबद्धता दिखाने के लिए Deutsche Welle Deutsche Welle freedom of speech 2020 के लिए चुना गया? ये कौन है? जी हाँ, ऑप्शन डी देखिए, सिद्धार्थ वरदराजन। सिद्धार्थ वरदराजन को चुना गया है ड्यूश वेले ड्यूश वेले फ्रीडम, इसको यहाँ से हटाएंगे, Deutsche Welle freedom of speech award है ये, ठीक है। Deutsche Welle freedom of speech award 2020 से सिद्धार्थ वरदराजन को जो है सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 11 मई 2020 को कौन भारतीय महिला टेनिस खिलाड़ी Fed Cup Hart Fed Cup Hart award 2020 जीतने वाली पहली भारतीय खिलाड़ी बनी? इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए, क्योंकि जो भी कोई पहला अवार्ड होता है या पहला विनर होता है उसका या पहला सम्मानित व्यक्ति होता है वो एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो इसका आंसर सानिया मिर्ज़ा है, ऑप्शन बी। 11 मई 2020 को भारत की जो स्टार टेनिस खिलाड़ी हैं सानिया मिर्ज़ा, इनको फेड कप हार्ट अवार्ड 2020 जीतने वाली भारत की पहली खिलाड़ी बन गई हैं ये। नेक्स्ट सवाल नंबर नेक्स्ट है, मई 2020 में किसको जो है मार्क्स वॉलनबर्ग पुरस्कार, मार्क्स वॉलनबर्ग पुरस्कार 2020 से किसको सम्मानित किए जाने की घोषणा की गई? तो इस सम्मान के लिए तीन व्यक्तियों के नाम आए हैं। ये तीन व्यक्तियों के नामों की घोषणा की गई, जिसमें जोसेफ जे लैंड्सबर्ग है, रिचर्ड एच वॉरिंग है और निकोलस सी कूपर्स। इन तीनों व्यक्तियों को ये अवार्ड दिए जाने की घोषणा की। और इस अवार्ड के लिए एक्चुअली जलवायु परिवर्तन में जो वन वृद्धि है इसकी भविष्यवाणी करने के लिए जो एक मॉडल बनाया गया था, थ्री पी जी मॉडल, उसके लिए इन तीनों को ये अवार्ड देने की बात की गई है। अब इस थ्री पी जी मॉडल को भी पूछ सकता है कि इसकी फुल फॉर्म क्या है। थ्री पी जी का मतलब यहाँ तीन पी हैं। पहले पी का मतलब है यहाँ फिजियोलॉजिकल, फिजियोलॉजिकल, दूसरा है प्रिंसिपल्स, तीसरा है प्रिडिक्टिंग और चौथा जी जो है वो है ग्रोथ के लिए। तो इन इस कॉन्सेप्ट के लिए इन तीनों को जो है मार्क्स वालनबर्ग पुरस्कार के लिए नामांकित या घोषणा की गई है। सवाल नंबर नेक्स्ट है, 4 मई 2020 को वर्ष 2020 के लिए पुलित्जर पुरस्कारों की घोषणा की गई। इस श्रेणी इसमें जो है आलोचक, यहाँ पर लिख लेंगे, आलोचक श्रेणी का पुरस्कार किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? तो यह है क्रिस्टोफर नाइट। क्रिस्टोफर नाइट को जो इस आलोचक कैटेगरी है, इसकी क्रिटिक कैटेगरी के लिए पुलित्जर पुरस्कार 2020 दिया गया है, ऑप्शन ए। सवाल नंबर नेक्स्ट, मार्च 2020 में किसे सिनेमा के जरिए पर्य-, विश्व पर्यटन, सॉरी, किसे जो है सिनेमा के जरिए विश्व पर्यटन में दिए गए उत्कृष्ट योगदान के लिए I F T C tourism impact award 2020 से सम्मानित किया गया? ये हैं जोया अख्तर। जोया अख्तर को विश्व पर्यटन में दिए गए उत्कृष्ट योगदान के लिए I F T C tourism impact award 2020 दिया गया। नेक्स्ट, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, मार्च 2020 में किसे वर्ष 2019 का उनतीसवां जी डी बिरला पुरस्कार प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? तो ये है प्रोफेसर रूप मलिक। प्रोफेसर रूप मलिक को 2019 का उनतीसवां जी डी बिरला पुरस्कार दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, 8 मार्च 2020 को किसे, किसे जो है बीबीसी इंडियन स्पोर्ट्स, किसको जो है बीबीसी इंडियन स्पोर्ट्स वुमन, यहाँ पर कर लेंगे woman of the year award. यहाँ BBC Indian sports woman of the year award 2020 से किसको सम्मानित किया गया? ये है पीवी सिंधु। ऑप्शन डी है पीवी सिंधु को जो है BBC Indian sports woman of the year 2020 का अवार्ड दिया गया है। क्वेश्चन नंबर 19 है, Fateh Singh Rathore, Fateh Singh Rathore wild life warrior award 2020 किसे प्रदान किया गया है? ये दिया गया है मध्य प्रदेश के वन विभाग के जो एसटीएफ हैं, प्रभारी हैं यहाँ के रितेश सिरोठिया को। रितेश सिरोठिया को ये Fateh Singh Rathore wild life warrior award 2020 से सम्मानित किया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन भी आ सकता है आपके एग्जाम में। 28 फरवरी 2020 को इंडिया फाउंडेशन एवं इंडिक एकेडमी के सहयोग से स्वराज्य अवार्ड, स्वराज्य अवार्ड 2020 प्रदान किया गया था। इस अवार्ड के तहत doctor Shyama Prasad Mukherjee award for the politics किसको दिया गया? तो देखिए, जो इंडिया फाउंडेशन, इंडिया फाउंडेशन एवं इंडिक अकेडमी है, इसके सहयोग से जो स्वराज्य अवार्ड 2020 है वो चार कैटेगरी में दिया जाता है। तो ये क्षेत्र अलग-अलग हैं, जैसे इसमें संस्कृति, सामाजिक कार्य, राजनीति और अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। अब इसमें जो अलग कैटेगरीज के नाम इसमें दिए गए हैं उसमें जैसे उस्ताद बिस्मिल्लाह खान एक कैटेगरी है, इसमें Ustad Bismillah Khan award for culture, ये किसके अंडर, अंडर आता है? स्वराज अवार्ड के। तो Ustad Bismillah Khan award for culture ये मिला है किसको? भारत बाला को। याद रखिएगा, चारों याद रखिएगा, इनमें से कोई सा भी पूछा जा सकता है। तो भारत वाला अवार्ड स्वराज्य अवार्ड के तहत जो एक कैटेगरी है Ustad Bismillah Khan award for culture Bharat Bala को मिला। अगर सेकंड की बात करें, सेकंड कैटेगरी की, इसी में स्वराज्य अवार्ड में सेकंड कैटेगरी है Shri Narayana Guru award for social work. Shri Narayana, Shri Narayana Guru award for the social work ये मिला है उच्चतम न्यायालय के वरिष्ठ अधिवक्ता और अयोध्या मामले में जो रामलला के वकील रहे हैं पराशरन जी को। ठीक है, तो इनका नाम भी याद रखेंगे पराशरन को। और तीसरी कैटेगरी जो है doctor Shyama Prasad Mukherjee award for the politics, जो इसमें क्वेश्चन पूछा हुआ है आपके लिए, तो ये असम के मुख्यमंत्री जो हैं सर्बानंद सोनोवाल, सर्बानंद सोनोवाल को मिला है क्या? Doctor Shyama Prasad Mukherjee award for politics, जो कि स्वराज अवार्ड की एक कैटेगरी है इनको। अगर चौथे की बात करें तो चौथी कैटेगरी इसमें आती है doctor B R Shenoy award for the economics. Doctor B R, doctor B R Shenoy award for the economics, तो ये पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष एन के सिंह, एन के सिंह को मिला है ये। तो ये चारों कैटेगरी के नाम आपने देख लिए हैं और इनके अवार्ड्स के जो प्राप्त करता है रेसिपिएंट है वो भी देख लिए। नेक्स्ट देखते हैं सवाल नंबर नेक्स्ट, 20 फरवरी 2020 को घोषित E S P N India award 2019 के अंतर्गत लगातार तीसरी बार किसको जो है Sports person of the year, female category में sports person of the year किसको चुना गया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, पीवी सिंधु है ये, ऑप्शन बी पीवी सिंधु। बहुत इंपॉर्टेंट है सारे अवार्ड्स जितने भी हमने डिस्कस किए हैं। एक और इंपॉर्टेंट अवार्ड अवार्ड है ये, 20 फरवरी 2020 को Dada Saheb Phalke international film festival award समारोह, Dada Saheb Phalke international film festival award समारोह का आयोजन मुंबई में किया गया। इसमें से किस सर्वश्रेष्ठ अभि, किसे जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेता यानी बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया? तो इस अवार्ड में Dada Saheb Phalke international film festival award 2020 में ऋतिक रोशन को जो है, ऋतिक रोशन को बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया। और अगर आपसे पूछे सर्वश्रेष्ठ फिल्म कौन सी थी, तो ये थी सुपर थर्टी। सुपर थर्टी सर्वश्रेष्ठ फिल्म या बेस्ट, बेस्ट फिल्म का अवार्ड इसको मिला है और बेस्ट एक्टर का मिला है ऋतिक रोशन को। नेक्स्ट सवाल, सवाल नंबर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट है। 17 फरवरी 2020 को Laureus world sports award, Laureus world sports award 2020 का वितरण किया गया। इसके संबंध में कुछ कथन है, आपको बताना कौन सा सही नहीं है। इस अवार्ड का वितरण मोनाको में किया गया। पहला ही स्टेटमेंट जो है वो सही नहीं है, तो सही नहीं है वाला ही हमको छांटना है। तो देखिए 17 फरवरी 2020 को जो लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड है ये जो है बर्लिन जनवरी में, जर्म सॉरी जर्मनी में इनका आयोजन किया गया था। जर्मनी में कहाँ पर? बर्लिन में। इंपॉर्टेंट है तो इसको आप करेक्ट कर लेंगे। इसमें जो है इस Laureus world sports award awards में जो है sports man of the year Leon Leo Lionel Messi हैं, इनको चुना गया है। और sports woman of the year हैं सिमोन बाइल्स, इनको चुना गया है। और Laureus sporting moment of the year Sachin Tendulkar को चुना गया है। ये टाइटल्स अलग अलग, ये तीनों जो है इन्फॉर्मेशन अबाउट किसकी है, लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सवाल नंबर और अवार्ड नंबर नेक्स्ट है। फरवरी 2020 में किस भारतीय को डैन डेविस 2020, डैन डेविस पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया है? तो ये है प्रोफेसर गीता सेन, इनको जो है डैन डेविस 2020 पुरस्कार दिए जाने की घोषणा की गई। नेक्स्ट क्वेश्चन, सवाल नंबर अगला है, पंद्रहवें पंद्रह फरवरी 2020 को पैंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड वितरण समारोह का आयोजन इंदिरा गांधी एथलेटिक स्टेडियम गुवाहाटी में किया गया। इससे संबंधित कथनों पर विचार कीजिए, जिसमें पहला स्टेटमेंट है इस वाले में पैंसठवें फिल्म फेयर अवार्ड में जो है इसमें गली बॉय को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार दिया गया। सर्वश्रेष्ठ फिल्म बनी है, कौन है ये? ये मूवी गली बॉय है, ठीक है। अगर गली बॉय के निर्देशक का नाम पूछे तो जोया अख्तर भी याद रखना है। तो ये पहला तो सही है, इसमें गली बॉय को सर्वश्रेष्ठ बेस्ट फिल्म का पुरस्कार दिया गया है। आयुष्मान खुराना को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार दिया गया है। तो बेस्ट एक्टर का अवार्ड आयुष्मान खुराना को नहीं मिला है, बेस्ट एक्टर का अवार्ड रणवीर सिंह को ही मिला है गली बॉय के लिए, तो दूसरा वाला गलत हो जाता है। आलिया भट्ट को जो है सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार मिला है। जी हाँ, आलिया भट्ट को गली बॉय मूवी के लिए ही सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड दिया गया। तो इसमें पहला और तीसरा ही सही हो जाते हैं, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट सवाल देखिए, सवाल नंबर नेक्स्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। 6 फरवरी 2020 को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किस व्यक्तिगत श्रेणी में लेप्रोसी के लिए अंतर्राष्ट्रीय गांधी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो international Gandhi international Gandhi awards for leprosy, इसका नाम है इंग्लिश में international Gandhi awards for the leprosy. Leprosy का मतलब कुष्ठ रोग से है। तो जिन व्यक्तियों ने ये, ये पुरस्कार उन्हें दिया जाता है जिन्होंने कुष्ठ रोग के उन्मूलन के लिए, खत खात्मे के लिए या उसकी डायरेक्शन में उसको कम करने के प्रयासों में जो है काम किया हो। तो ये साल 2020 का जो दिया गया है ये है डॉक्टर एन एस धर्मशक्तू को, डॉक्टर एन एस धर्मशक्तू को दिया गया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, मार्क कर लीजिएगा, आ सकता है एग्जाम में। नेक्स्ट सवाल, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, 26 जनवरी 2020 को गणतंत्र दिवस के अवसर पर तीन तटरक्षक बल कर्मियों को वीरता के लिए जो है पुरस्कार प्रदान किए गए। इस विकल्प में से कौन से तटरक्षक कर्मी जो है इसमें शामिल नहीं है? तीन तटरक्षक बल कर्मी हैं, कौन-कौन से हैं? देखिए इस, अ, प-, ये जो है राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने जो है गणतंत्र दिवस पर, भारत के राष्ट्रपति ने दो हज़ार गणतंत्र दिवस 2020 के अवसर पर जो सराहनीय सेवा के लिए इसमें जो भारतीय तटरक्षक वन के जो कर्मी हैं इनको तटरक्षक पदक प्रदान करने की जो है घोषणा की थी। कौन-कौन है? तो इस वीरता के लिए तटरक्षक पदक जो है डिप्टी कमांडेंट अभिषेक कुमार, दूसरे इनके साथ संजय कुमार सिंह, तीसरे इनके साथ में जो सुभाष हैं, इन तीनों व्यक्ति को, इन तीनों को जो है ये अवार्ड देने की घोषणा की। इसमें आई ए बालन शामिल नहीं है। ये ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। सवाल नंबर अगला है, 10 फरवरी 2020 को वितरित बयानवे में ऑस्कर पुरस्कार में किस फिल्म को सर्वश्रेष्ठ फिल्म का पुरस्कार प्रदान किया गया? एक तो आपको सर्वश्रेष्ठ फिल्म यानी बेस्ट फिल्म का अवार्ड देखना है और बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसको मिला है। किसी भी, अ, फिल्म अवार्ड में आपको ये दोनों ही चीज़ें याद रखनी है, कोई ना कोई एक आ जाता है एग्जाम में। तो अगर हम, अ, बात करें बयानवें ऑस्कर की, तो इसमें सर्वश्रेष्ठ फिल्म या बेस्ट फिल्म का अवार्ड जो मिला है वो पैरासाइट मूवी को मिला है, पैरासाइट फिल्म को मिला है। ए इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। अगर हम बात करें सर्वश्रेष्ठ फिल्म में तो होगी पैरासाइट, इसके निर्देशक का नाम पूछ सकता है यानी इसके डायरेक्टर का नाम आपसे पूछ सकता है, तो ये है बोंग जून हो। ये नाम भी याद रखेंगे, बोंग जून हो जो है, क्योंकि ये फिल्म में सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है तो इसके डायरेक्टर का नाम, क्योंकि बेस्ट फिल्म है ये इस, इस अवार्ड के लिए, तो बोंग जून हो जो है इसके डायरेक्टर हैं। और अगर आपसे पूछे बेस्ट या सर्वश्रेष्ठ अभिनेता, बेस्ट एक्टर बयानवें ऑस्कर में कौन बने हैं, तो ये भी इंपॉर्टेंट है, ये है जॉकिन फिनिक्स। जॉकिन फिनिक्स जो है फिल्म जोकर आई थी अभी, आपने देखी हॉलीवुड की मूवी जोकर, तो जोकर के जो जोकर में बेस्ट, अ, जोकर में जो एक्टिंग की है उन्होंने, जोकर का जो रोल प्ले किया है वो जॉकिन फिनिक्स ने किया है। तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का, अभिनेता का अवार्ड जो ऑस्कर के लिए है बयानवे में उनको मिला है। नेक्स्ट देखिए, सवाल नंबर अगला बहुत इंपॉर्टेंट है, वर्ष 2018 का राष्ट्रीय कालिदास सम्मान, राष्ट्रीय कालिदास सम्मान किसे प्रदान किया गया है? ये अवार्ड, ये देखिए साल 2017 का और 18 का दोनों प्रदान किए गए थे। दोनों के नाम आपको याद रखने हैं क्योंकि लेटेस्ट हैं दोनों। और ये अनाउंसमेंट किया गया था 20 फरवरी, 20 फरवरी 2020 में 18 वाले का अनाउंसमेंट किया गया है, तो दोनों नाम आपको याद रखने हैं। इसमें अगर हम बात करें अट्ठारह वाले की, 2018 का राष्ट्रीय कालिदास सम्मान जो मिला है वो उमा शर्मा को मिला है, ऑप्शन डी। अगर हम 2017 वाले की बात करें तो ये जतिन गोस्वामी, तो जतिन गोस्वामी इनको मिला है 2017 का राष्ट्रीय कालिदास सम्मान और ये 2018 का उमा शर्मा जी को मिला है। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट देखिए सवाल नंबर अगला है, जनवरी 2020 में किसे 25वां देवी शंकर अवस्थी सब, किसको 25वां देवी शंकर अवस्थी स्मृति सम्मान प्रदान किए जाने की घोषणा की गई या किसको दिया गया है? इनका नाम याद रखेंगे, ये है राहुल सिंह। राहुल सिंह ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है। एक्चुअली इनकी एक किताब है जिसका नाम है विचार और आलोचना। विचार और आलोचना के लिए इनको जो है 25वां देवी शंकर अवस्थी स्मृति अवार्ड जो है प्रदान किया गया। तो इनकी पुस्तक का नाम भी आप याद रख सकते हैं। इनकी पुस्तक पे क्वेश्चन पूछ सकता है कि विचार और आलोचना के पुस्तक के लेखक, क्योंकि जो अभी जो हाल फिलहाल में जो राइटर्स लेखकों को जो अवार्ड पुरस्कार मिलते हैं उनकी किताबों के राइटर डायरेक्टली किताब का नाम देकर उनके राइटर्स के नाम भी पूछ सकता है। यानी 2019 या 20 की जो किताबें हैं या उनके राइटर्स हैं या किसी अवार्ड को किसी किताब ने जीता है तो उनके राइटर और ये उनकी किताबों के टाइटल हैं, बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अगला देखें क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है, 20 जनवरी से 2 फरवरी के बीच में वर्ष वर्ष की पहली ग्रैंड स्लैम प्रतियोगिता हुई जिसका नाम है ऑस्ट्रेलियन ओपन, मेलबर्न में संपन्न हुई थी। इस प्रतियोगिता के संबंध में नीचे विकल्प दिए हुए हैं, इनको बताना है कौन सा इसमें सही नहीं है। पुरुष एकल का खिताब नोवाक जो जोकोविक ने जो है सत्रहवीं बार जीत, सातवीं बार जीता। एक्चुअली यही सही नहीं है क्योंकि ये सातवीं बार नहीं जीता उन्होंने, सेवनटीन्थ सत्रहवीं बार जीता है ये ग्रैंड स्लैम का जो पुरुष एकल का खिताब है। अगर बात करें महिला एकल का खिताब अमेरिका की जो सोफिया कैनिन है इन्होंने जीता है, तो ये सही है अपने आप, ये जानकारी गलत है, उसमें गलत वाला ही पूछा तो आंसर ये है। और इसमें महिला एकल का खिताब ऑस्ट्रेलियन ओपन में किसने जीता है? सोफिया कैनिन। सेपरेटली क्वेश्चन पूछेगा, इसलिए यहाँ पर क्वेश्चंस में आपको देखिए सारी 3 से 4 जानकारी यहाँ मिली मिल जाएंगी। तो महिला एकल का खिताब जीता है किसने? अमेरिका की है ये सोफिया कैनिन ने। अगर पुरुष युगल की बात करें, पुरुष युगल का खिताब जीता है राजीव राम अमेरिका और ये जोए सलीबरी ब्रिटेन, इन दोनों ने कंबाइंडली जीता है। और महिला युगल का खिताब टिमिया बाम्बोस और क्रिस्टीना म्लाडेनोविक इन्होंने जीता है। तो ये बाकी तीनों सही हैं, यानी सही जानकारी है ऑस्ट्रेलियन ओपन के बारे में, और ये गलत जानकारी है, यहाँ पर सेवनटीन्थ होगा, इसलिए ऑप्शन ए सही आंसर होगा इसका। नेक्स्ट सवाल नंबर नेक्स्ट है, 27 जनवरी 2020 को वर्ष 2020 के लिए किसे इसको आप यहाँ करेक्ट करेंगे, टॉयलेट पुरस्कार नहीं है ये, एक्चुअली टॉयलर पुरस्कार है, ठीक है, टॉयलर पुरस्कार, इसको करेक्ट कर लेंगे। तो टॉयलर पुरस्कार बहुत इंपॉर्टेंट पुरस्कार है। अगर इसको पूछे आपसे किस क्षेत्र में दिया जाता है ये टॉयलर पुरस्कार, तो ये पर्यावरण के क्षेत्र में है, ठीक है। तो इसमें एक सवाल हो रहा था कि पर्यावरण के क्षेत्र में दिए जाने वाला नोबेल पुरस्कार किसको कहा जाता है। पर्यावरण, पर्यावरण के क्षेत्र में, पर्यावरण के क्षेत्र में दिया जाने वाला नोबेल पुरस्कार किसको कहा जाता है, तो ये टाइलर पुरस्कार होता है। तो टाइलर पुरस्कार जो दिए गए हैं वो इन दो व्यक्तियों को दिए गए हैं, पवन सुखदेव और डॉक्टर ग्रेचेन सी डेली को। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट सवाल, अगला सवाल देखिए। अगला सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट, 25 जनवरी 2020 को केंद्र सरकार के द्वारा पद्म पुरस्कार 2020 दिए जाने की घोषणा की गई। इससे संबंधित निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है। पहला कथन है, इस वर्ष राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 141 पद्म पुरस्कार प्रदान किए जाने को मंजूरी दी। पहले स्टेटमेंट की अगर बात करें तो राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने 141 पद्म पुरस्कार प्रदान करने को मंजूरी दी। पहला स्टेटमेंट तो है सही, और इसमें से जो है अब 141 में से सात व्यक्तियों को तो पद्म विभूषण दिए जाएंगे। यहाँ बोला गया है चार, लेकिन आंसर में क्या होगा, इन 141 में से सात व्यक्तियों को जो है पद्म विभूषण दिया जाएगा। तो इसमें से ये वाला एक तो ये ठीक नहीं है, और अगला देखिए, नेक्स्ट देखिए, इसमें प्रसिद्ध मुक्केबाज एम सी मैरीकॉम को पद्म विभूषण से सम्मानित किया जाएगा। जैसे हमने सात इसमें पद्म विभूषण दिए जाएंगे, उसी तरह से सोलह पद्म भूषण है और 100। देखिए ये कैटेगरी आप याद रखेंगे, यहाँ पर आपको एक इम्पॉर्टेंट है इस जगह पर, यहाँ पर जैसे सात इसमें पद्म, इसमें यहाँ लिख लीजिए पद्म विभूषण सात दिए जाएंगे 141 में से, थोड़ा सा इसमें आपको टाइम लग गया। और इसमें अगर आप 16 की बात करें, क्योंकि अलग-अलग क्वेश्चन यहाँ पर पूछ लेगा आपसे, और 16 जो है ये है पद्म भूषण, पद्म भूषण 16 है। और 100 अगर आप बात करें 118 की, तो 118 पद्मश्री है। तो ये भी पूछ सकता है कितने पद्मश्री हैं, कितने पद्म भूषण हैं, कितने पद्म विभूषण हैं, तो ये आज से डिवाइड कर दिए हैं। और अगर लास्ट की बात करें तो एम सी मैरीकॉम जो है इनको पद्म विभूषण से सम्मानित किया जाएगा, ये ठीक है। तो इसमें केवल दो ठीक नहीं है, एक तीन चार ये ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा एक तीन चार सही ऑप्शन। नेक्स्ट सवाल नंबर नेक्स्ट है, तीन फरवरी 2020 को केंद्रीय महिला एवं बाल विकास मंत्रालय कपड़ा मंत्री स्मृति जुबीन ईरानी ने जो है प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना के तहत सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने के लिए राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों और जिलों को पुरस्कार प्रदान किया है। इसमें एक करोड़ से अधिक आबादी वाले राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में से किस राज्य को ये पहला पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो ये स्टेट का नाम आपको बताना है, तो ये है Madhya Pradesh state, option B. Next सवाल नंबर नेक्स्ट एंड लास्ट है, 2 जनवरी 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा राज्यों को वर्ष 2017-18 के लिए कृषि कर्मण पुरस्कार और प्रशस्ति पुरस्कार के लिए जो है चुना गया है। इनमें से आपको बताना है कौन से सही है। देखिए 2020 में इनका अनाउंसमेंट हुआ, लेकिन ये 2017-18 के पुरस्कार हैं तो इंपॉर्टेंट है कृषि कर्मण पुरस्कार इनमें किन किन स्टेट्स को मिला है। पहले ऑप्शन की बात करें, इसमें आंध्र प्रदेश राज्य को कुल खाद्यान्न उत्पादन श्रेणी के श्रेणी एक के लिए कृषि कर्मण पुरस्कार प्रदान किया गया है। अब देखिए इस पर क्वेश्चन ये बन सकता है कि ये पुरस्कार जो हैं कब से शुरू किए गए थे। तो ये कृषि कर्मण पुरस्कार जो है खाद्यान्न जैसे हमारे चावल, गेहूँ, दाल हैं या मोटे अनाज हैं, इन फसलों के उत्पादन में उत्पादकता को बढ़ाने के लिए साल 2010 में इनको शुरू किया गया था। 2010-11 से इसको स्टार्ट किया गया था और इस पुरस्कार के तहत 2013-14 में जो है तिलहन फसलों को भी शामिल किया गया था। तो इसमें जो है कुल मिलाकर के आठ पुरस्कार दिए जाते हैं। तीन पुरस्कार खाद्यान्न श्रेणी में दिए जाते हैं इसमें, तीन पुरस्कार खाद्यान्न श्रेणी में, जिसमें श्रेणी वन, श्रेणी टू और श्रेणी थ्री है। श्रेणी वन में जहां कुल खाद्यान्न उत्पादन संबंधित वर्ष में जो है दस मिलियन से अधिक जिसका होगा उसको मिलेगा। और यहाँ पर जो है दस, दस मिलियन टन की बात चल रही है। अगर जिसका श्रेणी एक में जहां कुल खाद्यान्न उत्पादन जो संबंधित वर्ष के दौरान 10 मिलियन टन से ज़्यादा है तो श्रेणी वन में रखा जाएगा। श्रेणी टू में, कैटेगरी टू में बात करें तो कुल खाद्यान्न उत्पादन उस संबंधित वर्ष में जिस वर्ष में दिया जा रहा है उसमें एक से 10 मिलियन टन के बीच में रहेगा। कैटेगरी थ्री में जहां कुल खाद्यान्न उत्पादन संबंधित वर्ष में एक मिलियन टन से अगर कम उत्पादन होगा तो कैटेगरी थर्ड आएगी। पांच अन्य पुरस्कार जो हैं चावल, गेहूं, दलहन, मोटे अनाज और इनके लिए जो है सर्वाधिक उत्पादन करने वाले राज्यों को दिया जाता है इसमें। अब इसमें कृषि क्रमण पुरस्कार की हम बात कर रहे हैं तो श्रेणी वन में इसमें पहले ऑप्शन में बात की गई है, देखिए आंध्र प्रदेश को, आंध्र प्रदेश को कुल खाद्यान्न उत्पादन श्रेणी वन के लिए कृषि क्रमण पुरस्कार प्रदान किया गया है। बिल्कुल सही। कुल उत्पादन, कुल खाद्यान्न उत्पादन श्रेणी फर्स्ट में आंध्र प्रदेश पहले स्थान पर है, ये इसको मिला है किसको? आंध्र प्रदेश को। लेकिन पहले स्थान पर नहीं, कैटेगरी वन के लिए है। कैटेगरी वन के लिए आंध्र प्रदेश को दिया गया है। कैटेगरी टू के लिए आपसे पूछेगा, श्रेणी टू के लिए आप याद रखेंगे, ये भी पूछ सकता है। ये उत्तराखंड को यानी यूके, यूके को ऐसे लिख देते हैं, वैसे तो यूनाइटेड किंगडम होता है लेकिन यूके उत्तराखंड के लिए हमने लिख दिया है यहाँ पर। तीसरी कैटेगरी के लिए मिला है किसको? मणिपुर को। तीसरी कैटेगरी श्रेणी तीस तीन के लिए मणिपुर को मिला है, ये भी याद रखेंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर उत्तर प्रदेश राज्य को कुल खाद्यान्न उत्पादन श्रेणी एक के लिए प्रशस्ति पुरस्कार दिया गया है, ये बिल्कुल ठीक है। प्रशस्ति पुरस्कार की बात की गई है यहाँ पर। कृषि कमन पुरस्कार आंध्र प्रदेश को मिला है कैटेगरी वन के लिए और प्रशस्ति पुरस्कार कैटेगरी वन के लिए यूपी को मिला है, तो यूपी का करंट भी ये हो जाता है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। नेक्स्ट, और इसमें जो है प्रशस्ति पुरस्कार कैटेगरी टू के लिए किसको मिला है? जैसे इसमें तीन कैटेगरी बन रही थी, श्रेणी वन, श्रेणी टू, श्रेणी थ्री, तो इसमें प्रशस्ति पुरस्कार श्रेणी टू मिला है किसको? आ, ये असम को है, और श्रेणी थ्री मिला है इसको मेघालय को, ठीक है। किसमें? प्रशस्ति पुरस्कार में। पंजाब राज्य को गेहूं उत्पादन के लिए कृषि क्रमण पुरस्कार प्रदान किया गया है। अगला देखें प्रशस्ति, यहाँ पर जो है चलिए अगलों की बात करें, पंजाब राज्य को गेहूं उत्पादन के लिए कृषि क्रमण पुरस्कार प्रदान किया गया है, तो पंजाब राज्य को भी मिला है इसमें कृषि, इसको याद रखेंगे, पंजाब राज्य को भी दिया गया है ये। और अगर इसकी बात करें, पश्चिम बंगाल को मोटे अनाज उत्पादन के लिए कृषि क्रमण पुरस्कार दिया गया है, तो ये भी ठीक है। और पंजाब राज्य को गेहूं उत्पादन के लिए कृषि क्रमण पुरस्कार दिया गया है, ये भी ठीक है। और अगर हम बात करें उत्तर प्रदेश राज्य को जो खाद्यान्न उत्पादन श्रेणी के लिए प्रशस्ति पुरस्कार दिया गया है श्रेणी एक के लिए, ये भी ठीक है। और अगर आंध्र प्रदेश की बात करें, आंध्र प्रदेश राज्य को कुल खाद्यान्न उत्पादन श्रेणी के लिए कृषि क्रमण पुरस्कार दिया गया, ये भी ठीक। तो ये चारों के चारों ये सही आंसर है इसका। चलिए तो इस वीडियो में तो इतने ही रहने देंगे। अब आपके पास जो पुरस्कार बचे हैं साल 2019 के हैं। साल 2019 के पुरस्कार हम पहले ही कवर कर चुके हैं। ऊपर जो प्लेलिस्ट करंट अफेयर्स की आपको नजर आ रही है उसमें उस पुराने वीडियोस को भी जिसमें 2019 के हमने ऐड किए थे वो सारे आपको मिल जाएंगे। तो 2019-20 के ये सारे अवार्ड्स हो गए। कुछ अवार्ड्स बचते हैं तो उनको हम मिक्सअप करंट अफेयर्स की कैटेगरी, मिक्सअप करंट अफेयर्स जब कराते हैं तो उसमें हम शामिल कर लेंगे। तो वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा। Thank you so much.